ओम शांति। 9 मई। कोई भी शरीर छोड़ता है तो लोग रोते पीटते हैं। बाबा कह रहे हैं मैं तुम्हें सिखाने आया हूं आत्मा से प्यार करना, शरीरों से नहीं। शरीर तो विनाशी हैं, आत्मा में ही प्यार है, आत्मा ही प्रेम स्वरूप है। आज बाबा इस बात को बहुत बार बार हम सबको ध्यान दिला रहे हैं। आत्मा ने शरीर लिया था, पाठ पूरा हुआ, छोड़कर वापस गई। रोने की जरूरत नहीं है, तुम्हारा प्यार तो आत्मा से था ना। देखो शरीर छूट गया तो शरीर से कोई प्यार नहीं करता, उसे जला देते हैं फटाफट। तो हम आत्मिक दृष्टि रखते हुए आत्मिक प्यार को बढ़ाते चलें। प्यार शरीरों से होता ही नहीं, प्यार आत्मा से होता है। आज देखो युवक शरीरों के प्यार के पीछे भटक कर कितने दुखी, परेशान, डिप्रेस हो रहे हैं। आत्मा से प्यार करेंगे तो सच्चा प्यार रहेगा, एवरलास्टिंग प्यार रहेगा, सुख देने वाला प्यार रहेगा। बाबा कह रहे तुम घर गृहस्थ में भले रहो लेकिन ममत्व मिटाओ। कहते हैं माताएं बाबा याद नहीं रहती। बाबा कहते नहीं बच्चे, कर्म करते ही तुम्हें याद में रहना है। बच्चों को खिलाओ पिलाओ, नहलाओ धुलाओ और याद का अभ्यास करो कर्म में, तो तुम्हारे पाप कटते जाएंगे, क्योंकि विकर्मों का बोझा बहुत है। तुम गंगा में स्नान करते थे, मिट्टी मलते थे, पाप कटे, परंतु कोई गंगा में स्नान करने से पाप नहीं कटते। पाप तो योग बल से ही कटेंगे, इसलिए मेरे से बुद्धि योग लगाए रखो। लेकिन माया इसमें ही सबसे ज्यादा विघ्न डालती है। सब कहते हैं बाबा आपकी याद नहीं रहती। बाबा कहते बच्चे तुम अपने बाप को याद नहीं कर सकते हो, बहुत सहज है, पर माया भी लड़ती है रुस्तम से रुस्तम, यानी जो जितना बड़ा पहलवान होगा उससे माया लड़ेगी। कमजोरों से लड़के क्या करेगी? पहलवान भी बराबरी वाले से हाथ मिलाते हैं। काहे ढीले ढाले को हरा दिया तो लोग भी मजाक करेंगे, इसको हरा दिया। माया भी पावरफुल है, रुस्तम बनकर ही लड़ने आती है। इसलिए कहा गया है माया जीते सो जगत जीत। इस माया को जीतने की विधि बाबा स्वयं आकर सिखाते हैं। इस माया से सभी हार खाए बैठे हैं। बाबा ने आकर हम सबको ज्ञान दिया, इन पांचों विकारों को तुम कैसे जीतो। मुख्य है काम महाशत्रु, इस पर हमें देही अभिमानी बनकर विजय प्राप्त करनी है। नेक्स्ट पॉइंट है विश्व शांति पर। लोग कहते हैं विश्व में शांति स्थापित हो, तुम्हें उन्हें क्या समझाना है। शांति सम्मेलन होते रहते थे उन दिनों, तो बहनों को निमंत्रण मिलते थे, तो बाबा मुरलियों में ही समझाते थे कि तुम उन्हें क्या समझाओ। तो बाबा कहते हैं तुम उन्हें बताओ कि अब से पांच हजार साल पहले इन देवी देवताओं का, इन लक्ष्मी नारायण का भारत में राज था। तब एक ही खंड था भारत, एक ही धर्म था यहाँ देवी देवता धर्म, और खंड थे नहीं और धर्म थे नहीं, तब विश्व में संपूर्ण शांति थी। बाद में आकर ये अशांति हुई है। तुम उन्हें समझाओ इस समय शिव बाबा जो भगवान है, जो शांति का सागर है, वो आकर इस संसार में शांति स्थापित कर रहे हैं, वो दैवी स्वराज्य स्थापित कर रहे हैं। तुम सारा डिटेल समझाओ। सतयुग सूर्यवंशी घराना था, क्या क्या था वहां, वो कैसे कैसे नीचे उतरे, कलयुग में आकर कैसे सब अशांति हुई, अनेक धर्म अनेक राज्य हो गए। भगवान आया है, पुनः राजयोग सिखा रहा है, अब शांति की स्थापना करा रहा है, तो विनाश भी तो जरूर होगा। ये बात लोगों के ख्याल में नहीं आती कि जब नई दुनिया स्थापित होती है तो पुरानी का विनाश भी होता है। तो उसके लिए सब तैयारी हो रही है। महाभारत लड़ाई सामने खड़ी है। लोग भी सोचते हैं जब लड़ाई दिख रही है तो भगवान भी जरूर कहीं आया होगा, लेकिन किसी को भी ये पता नहीं चलता भगवान कौन है, वो कैसे आता है, कहाँ और कब आता है। तुम बच्चों को सबको बताना है कि इस समय विनाश काल भी चल रहा है और बाबा स्वयं भगवान आकर विश्व में शांति की स्थापना कर रहे हैं। बाबा आज बार बार याद दिला रहे हैं, मैंने तुम्हें ये राज दिया था, तुमने माया के वश होकर ये राज गंवा दिया है। अब मैं फिर से आया हूं तुम्हें राज देने के लिए। तुम्हें नशा रहना चाहिए, हम बाबा से विश्व की राजाई ले रहे हैं। देखो मैं कितना भोलानाथ हूं। तुम कहते हो बाबा हमारा ये सब कुछ आपका, थोड़ा सा तुम्हारे पास है। भोलानाथ व्यापारी हूं तो मैं बदले में तुम्हें विश्व की बादशाही दे देता हूं।
बाबा ने कई बार ये बात रिपीट की। फिर कहा, कई बच्चे कहते अंत में आकर ले लेंगे राजाई, अंत में आकर सब कुछ सेवा में लगा देंगे। बाबा कह रहे नहीं बच्चे, अंत में मैं क्यों तुम्हारा स्वीकार करूंगा जो तुम्हारा काम ही ना आए। मैं ऐसा व्यापारी नहीं हूं कि यूज भी ना हो और तुम्हें बड़ा ब्याज देना पड़े। मैं तो गरीबों की पाई पाई से स्थापना कर रहा हूं। मैं बहुत भोलानाथ हूं, जो मेरे कार्यों में लगते हैं, धन लगाते हैं, उनको मैं बहुत बड़ा इनाम देता हूं, मैं राजाई देता हूं। तो तुम्हें ये व्यापार करना है और राजाई लेने का नशा रखना है। बाबा नशा चढ़ा रहे हैं। देखो बच्चे, मैं तुम्हें कितना ज्यादा ब्याज देता हूँ, तुम थोड़ा सा धन लगाते हो, मैं तुम्हें राजाई दे देता हूँ। तो तुम्हें नशा होना चाहिए, हम भगवान से राजाई ले रहे हैं। आज का वरदान है, हजार भुजा वाले ब्रह्मा को अपना साथी बनाओ, कर्मों में स्नेही बनो उसके। तो बाबा को हम जान लें, ब्रह्मा बाबा भी संपूर्ण है। शिव बाबा ने उनको बहुत अथॉरिटी दे दी है। बाप दादा दोनों ही हर कर्म में साथ देते हैं हमें। बाबा की बहुत अच्छी लाइन है, हर कर्म में पहला साथ होता है बाबा का। तो ऐसा हर कर्मों में उसके साथ का अनुभव हम करते चलें तो सहजयोगी बन जाएंगे, प्यार भी बहुत ज्यादा रहेगा और हमारे कर्म भी सहज सफल होंगे। स्लोगन है, अशरीरीपन का अभ्यास करना ही तीव्रता से आगे जाने की विधि है। तो आज हम सारा दिन बार बार देह से न्यारे होने की प्रैक्टिस करेंगे। कभी करेंगे मैं आत्मा इस देह में अवतरित हूं, तो कभी अभ्यास करेंगे देह जैसे लोप हो गया और बच गई मैं निराकार आत्मा। हर घंटे में एक बार। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.